एहम्दाबाद में भी कोरोना वायरिस के पॉजिटिव केस अचानक बढ़ने से वाल सिटी एरिया जो है उसको पूरा का पूरा एक बफर जोन में कनवर्ट कर दिया गया है और कॉरेंटाइन क्लस्टर जो है वो क्रियेट किये गए पूरे इलाके को सेनिटाइज किया जा रह किया है जो इन दर्वाजों के अंदर बंद है एहम्दाबाद के जो 12 दर्वाजे हैं और उस पूरे 10 स्कौर किलोमेटर एरिया को सेनिटाइज किया गया है और इसके अलावा मैं आपको बता दूँ के इन इलाकों में ये कोरोना चौकियां बनाई गई है जहां पे हर आने जाने वाले व्यक्ति का स्क्रीनिंग किया जा रहा है इस बफर जोन में अंदर एंटर होने वाले व्यक्ति का और अंदर कॉरिंटाइन क्लस्टर क्रियेट के गए हैं जिन गलियों में कोरोना पॉजिटिव केस पाये गये हैं यहां पर लगातार कॉर्पोरेशन की करीब 1000 टीमें डिपलाई की गई हैं, यहां पर और एहमदावाद के कुछ और इलाकों में जो लगातार रेंडम सेंपलिंग कर रही हैं, पिछले 6 दिनों में आज का दिन मिलाकर के करीब 3100 सेंपल्स जो हैं वो कलेक किये गए हैं, इस इ इंटेंसिव सर्वेलेंस और एग्रेसिव टेस्टिंग की वज़े से कई ऐसे मामले सामने आये हैं, जिनके लक्षन भी नहीं थे और वो करोना पॉजिटिव पाये गए हैं, इन फैक्ट गुरुवार को जो सुभा रिपोर्ट आई, उसमें करीब 50 पॉजिटिव केस हो सकती है, इस प्रोग्रेशन चेन को रोकने के लिए भी और ये प्रक्रिया आने वाले दिनों में इसी तरह से लगातार जारी रहेगी, कैमरा में नमित राठोड के साथ निर्णे कपूर, इंडिया टीवी, एहम्दाबाद